अपने फ्रेंड के लापता हो जाने के पाद स्टेफनी उसे ठुणने की कोशिश करती है पर बहुत सारे ऐसे राज बाहर आए जो उसने सोचे भी नहीं थे अपने पाद स्टेफनी की सन का एक फ्रेंड बन गया था उसके साथ आज वो टाइम स्टेफनी को पहले उसके लिए मना करती है पर वो मानता है नहीं तो उसने स्टेफनी को बुचा क्या तुम ड्रिंक करती हो स्टेफनी कभी-कभी करती है तो इसके लिए उसके साथ उससे ले कर जाती है स्टेफनी हमेशा सबके साथ बहुत सारी बाते करती है घर में आने के बाद एमिली के एक अजीव सी पेंटिंग उसने देखी एमिली कहती है कि मुझे लगा था कि पेंटर बहुत बड़ी अपने हस्बंड के बारे में पताती हुए उसे कहा कि वो एक बुग राइटर था पर पिछले 10 सालों से उसने कुछ भी बुग नहीं लिखी थोड़ी देर में एमिली का हस्बंड शौन घर पर आता है उन दोर में बहुत ही अच्छी केमेस्ट्री थी एक दूसरे को थोड़ी एमिली हमेशा بहुत ही पावर्फुल लगती है उसकी dressing sense उसकी smell ये सब स्टेफणी को अच्छे लगते है एमिली कहती है कि तुम बहुत ही अच्छी हो इतने सालों तक इस वल्ड मे तुम टिकी कहसे है स्टेफणी कहती कि सब की dark side होती है सिर्फ हम छुपा कर रखते है Emily इसमें interested हो के तो Stephanie ने अपने story सुनाई जब Stephanie के father की date हो गई थी तो उनके घर पर एक लड़का आया जो उसके father की तरह ही दिखता था उसे फिर पता चला कि उसका step brother है वो अपने father की date से बहुत ही upset थी उसका step brother कुछ दिनों के लिए उनके घर पर ही रहता है पर उसका call भी लग नहीं रहा था वो फिर उसके office को call करती है जहास उने पता चला कि Emily Paris गई है Stephanie ने फिर Sean को call लगा Sean अलग country में अपनी mother के पास था तो कि उसके mother को injury हो गई थी Sean कहता है कि Emily ने पहले भी ऐसा किया हुआ है वो उसे sorry कहता है और तुरंट घर आ जाता है इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि Emily अब तक वापस क्यों नहीं आई उसका कोई भी contact नहीं होता स्टेफने ने कहा कि हमें पुलिस से बात करनी चाहिए और ही report कर देते है हमेशा वाइफ के कायब होने पर हस्बन पर ही शक किया जाता है तो पुलिस भी Sean पर शक कर रहे थे Sean स्टेफनी से कहता है कि Emily बहुत ही mysterious है मैं कभी भी उसे figure out नहीं कर पाता शायद इसी वज़े से मुझे उससे प्यार हो कया था आज ज़रा ज़रा लेट हो गया तो स्टेफनी उसे यही पर सोने के लिए कहती है सुबा होने पर उस सब के लिए जल्दी उटकर smoothies बनाता है स्टेफनी को इस सब बहुत अच्छा लगा वो हमेशा अपनी life के बारे में अपने vlog में पताती रहती है एमिली के गायब होने के बारे में भी पता देती है उसने डिसाइड किया कि ओख खुद अब एमिली का पता निकाले की तो डारेक्लि उसके ऑफिस में पहुँच गई उसके बहुत से बात करना जाती थी पर वो ज़रा busy था तो जब वो ऑफिस में आ रहा था तो उसे डारेक्लि वो घेर लेती है स्टेफिनी कहती कि एमिली बहुत दिनों से गायब है और आप लोगों कुछ भी फरक नहीं पड़ा एमिली का बोस डेनिस कहता है कि अगर एमिली को कही पर जाना है तो चली जाती है किसी से भी पूषती नहीं और हम भी डर कर उसे कभी भी पूषते नहीं है वो स्टेफिनी को जादा भावन ہी देता और यहां से निकल जाने के लि अग्यां के लिग मिलने के बाद एमिली बहुत ही डिस्टब हो गई थी स्टेफनी को डेनिस ओफिस में पकड़ लेता है उस पर वो आवाज करने लग गया तो स्टेफनी को एमिली की बात याद आए उसने कहा था कि अगर तुम्हें आदमियों से डील करना है तुम्हें बहुत ही पावरफुल रहना पड़ेगा डारेगली तुम उन्हें कंफरंट कर सकती हो स्टेफनी उसी तरीके से डेनिस को कंफरंट करती है और फिर वहाँ से चली के वो फिर हर जगा पर एमिली की मिसिंग होने की फोटोज लगाती है बैचारा शॉन अकेला था तो उसके घर में उसके लिए खाना बनाती है बच्चों का खयाल रख रही थी एक दिन केस की इन्वेस्टिकेशन करने के लिए खर पर डिरेक्ट्य हुआ है उन्होंने स्टेफनी को देखा और उन्हें कुछ गरबड लगती है इस तरीके की किसी की भी फ्रेंड नहीं होती जो घर में इतना सारा हेल्प कर सके डिरेक्ट्यों ने कहा कि हर जगा पर हम उसे ढूणने की कुशिश कर रहे है और अब तक कोई भी न्यूज नहीं मिली डिरेक्ट्यों के जाने के बाद शॉन स्टेफनी को थैंक्यू कहता है उसके लिए बहुत कुछ कर रही थी अपने व्लॉग के वज़े से स्टेफनी को एक न्यूज मिली कि किसी ने एमिली को मिर्शिगन में देखा हुआ था ये बाद शॉन को बता देवे उन्हें एक कॉल आता है एमिली को पुलीस ने एक लेग में ढून लिया था लेग में डूप कर उसकी डेथ हो चुकी थी शॉन ने उससे आइडेंटिफाई किया और हो बहुत रोता है फ्यूनरल विगरा सारी चीजों में स्टेफिनी उससे हेल्प कर रही थी एमिली का बेटा अभी कहा रहा था कि मेरी मदर जिन्दा है तो स्टेफिनी का बेटा उसे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है इस बात पर उन दोनों का जगड़ा हो गया शौन अपने बेटे को समालने के ले जाता है तो उसे भी उसने बहुत भला बुरा कहा इन सब बातों से वो भी डिस्टर्ब हो गया था स्टेफिनी उसके बेटे को समझाती है कि तुम ज़रा डिस्टर्ब हो इसी बज़े से इस सब कह रहे हो पर तुम एक अच्छे बच्चे हो शौन अपसेट था तो स्टेफिनी उसके पास के उसे गले लगा लिया यतने करीब थे तो एक दुसरे को किस कर लेते है अपने फिलिंग्स को एक कंट्रोल नहीं कर पाए और इस दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है अब स्टेफिनी बहुत सारे टाइम ही बस पेंट कर दी थी एक दिन एमिली के वाटरोप से उसकी ड्रेस उसने पहन ली अचानक से डिरेक्ट्टू घर पर आ किया कुछ डेस को निकालनी पाती तो वैसे उसे मिली डिरेक्ट्टू उसे पुछता है क्या एमिली डिप्रेस थी उसने मरने से पहले बहुत सारे ट्रग्स किये थे स्टेफिनी कहती कि एमिली ने कभी भी ट्रग्स नहीं लिये थे अगर लियो होते तो उसे पता होता डिरेक्टू गयता है तुम शॉन को बहुत ही ज़ादा help कर रही हो स्टेफ़नी उसे समझाने की कुशिश करती है कि मैं सिर्फ उसकी friend हूँ पर डिरेक्टू ने कहा शॉन के पास 4 million dollars की policy है एमिली के मरने के बाद ही उसे सारे पैसे मिलने वाले थे कि तुम्हें इसके बारे में पता है स्टेफ़नी को इसका कुछ भी आइड़ा नहीं था गर में फिर स्टेफ़नी ने इसके papers ढूण लिये वो college में Sean से मिलने के लिए गई तो शॉन किसी और लटकी के साथ बात कर रहा था स्टेफ़नी को यह बहुत ही अजीब लगता है गर पर यह सब जब lunch कर रहे थे तो एमिली के बेटा गहता है कि मैं मदर से मिला था इस बात के लिए उसे कोई भी seriously लेता ने स्टेफ़नी इससे upset होगे तो शॉन बुछता है कि क्या हुआ स्टेफ़नी ने कहा कि मुझे एमिली का perfume हर जगा पर महसूस होता है शॉन कहता है कि मैंने उसकी dead body देखे इस तरीके से कुछ भी मत सोचो एमिली मेरे साथ हमेशा games खेलती रहती थी थी मदर की बहुत ही valuable drink आयब होके बाद में plane में उसे पता चला कि एमिली ने ये ले ली थी ये वो वापस भी नहीं करने वाली थी शॉन को उसने blackmail किया था शॉन ने कहा कि वो हमेशा मुझे तंग ही करती रही पर अब जब मैं तुम्हारे साथ हो तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मैंने फिर से writing भी start कर दिया एमिली को भी सुनकर अच्छा लगता है स्टेफनी ने डिसाइड किया कि एमिली के सारे कबड़े वो fake देगी उसने fake दिये थे पर फिर बाद में फिर से उसके closet में उस सब आके इसे ओब बहुत ही ज़ादा डर जाती है एक दिन drive करते हो एमिली की बेटे ने कहा कि मदर ने तुम्हारे लिए दिया हुआ है इसमें स्टेफनी और उसकी stepbrother की photo थी इसे ओब बहुत ही ज़ादा डर गे एक दिन स्टेफनी को एमिली का call आता है उसने का मैं तुम पर नज़र रख रही हूँ यह जो भी हो रहा था इसके बारे में स्टेफनी ने शौन से बात की तो शौन कहता है तुम घ्रीफ में हो यह सब चीजे तुम इमेर्जिन कर रही हो इसके बाद हमें एक flashback दिता है इसमें एमेली और स्टेफनी बात कर रही थी जिस दिन स्टेफनी के ब्रदर और हस्बन की डेथ हुई इसके बार में उससे पताती है गर बर कुछ function था तो सब लोग मिलने के लिए आयो हुए थे जब स्टेफनी से मिला तो स्टेफनी का हस्बन को लगता है कि इनकी बीच में कुछ ना कुछ तो चल रहा है इसे लेकर हस्बन ने उसे confront किया वो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो गया था वो स्टेफ ब्रदर को confront करने के लिए गाड़ी में बिठा कर उसे कही लेकर किया यही जाते वक शायद उन दोनों में fight हो गए और इसी वज़े से उसने गाड़ी टकरा दी इसमें उन दोनों की death हो गई थी स्टेफनी खुद को ही इसके लिए जिवेदार मान दी थी एमिली कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम सिर्फ अकेली हो इस वज़े से इस तरीके से सोच रही हो यह सब सोचते हो है स्टेफनी ने एमिली की पेंटिंग देखी वहाबर आर्टिस का नाम शुपाय हुआ था यह निकाल कर डारेक्ली आर्टिस से मिलने के लिए आके यह पेंटिंग दिखा कर एमिली को लेकर उसे बात कर दिया आर्टिस ने कहा कि उसका नाम एमिली नहीं था जब वो यंग थी तब एमिली से मिली थी उसकी प्यूटी में वो पूरी तरीके से खो गई थी वो हमेशा उसे इभेंड कर दी थी इस वज़े से अपना करियर उसने बरबाद कर दिया एक दिन अचानक से एमिली उसके सारे पैसे लेकर भाग गई थी स्टेफनी और भी जानना चाती थी तो आर्टिस ने उसके एक टीशर्ट उससे दे दी एमिली के टीशर्ट पर एक लेक का नाम था तो डारेकली स्टेफनी वहाँ पर पहुच जाती है वो स्टाफ से बात करकर बहुत ही चाला किसे जो भी स्टूड़न्ट्स यहाँ पर आयोए थे इन सारी फोटोस देखने की रिक्वेस्ट करती है इन फोटोस में उसे एमिली के फोटो मिल गए पर एमिली के साथ उसके सिस्टर भी थी जिसका नाम था फेथ एमिली के ऑफिस में स्टेफनी को जो फोटो मिली थी इस पर भी लिखा था तो मैरे पास फेथ होनी चाहिए अब स्टेफनी को एमिली का रियल नेम पता था तो उसके घर का अड्रेस हो निकाल लेती है और डारेक्ली उन्हें मिलने के लिए चली गई एमिली की पैरन्स किसी को भी अंदर आना अलाउड नहीं करते थे तो फादर के जाने के बाद मदर के पास एमिली जाती है, मदर की मेमेर इतनी अच्छे नहीं थी स्टेफनी ने का, मैं सारा क्लीन करने के लिए आई हुई हूँ गर में स्टेफनी ने एमिली के सिस्टर की और भी फोटोज देखी वो दोनों बहुत ही सेम दिखती थी स्टेफनी ने एमिली की मदर से उसके बार में पूछा मदर गरती के Emily की sister Faith ये बहुत ही ज़ादा trouble create करती थी वो उसे तंग आ चुकी थी जब वो दोना sister घर से निकली तो घर को आग लगा कर गई थी ये सब पता चलने के बाद Stephanie शोर होके ये जिसकी dead body मिली थी वो Emily नहीं थी Stephanie फिर अपने vlog से इन डारेकली Emily को message देती है कि उसे पता है कि वो जिन्दा है गरा का Stephanie ने insurance वालो को call कर दिया एक दिन एक जगा पर Sean को किसी ने मिलने के लिए बुला हुआ था वहापर जाता है तो डारेकली Emily उसकी सामने आ गई वो बहुत ज़्यादा शौक में आ गया Emily भी उस पर गुसा थी क्योंकि उसने Stephanie के साथ affair किया वो पुछता है कि तुमने यह सब किया क्यों Emily गहती कि 4 million dollars के लिए वो सारी चीज़ों से तंग आ गई थी पैसे लेकर भागना जाती थी Sean कहता है कि तुमने मुझे क्यों नहीं बता है Emily गहती है तुम कुछ भी secret रग नहीं पाते Sean जब घर पर आया तो Stephanie इंशॉरंस वालों से बात कर रही थी सब कुछ उससे बता देने के बात इंशॉरंस के पैसे अब नहीं आने वाले Stephanie Sean पर भी गुसा थी क्योंकि उसने उसे जुटा खा था अबने vlog के मदद से Stephanie ने Emily को एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया Stephanie उससे कहती कि मैं तुम्हारी मदर से मिली एक्चॉल में हुआ क्या था Emily ने कहा कि जब हम teenager थे तो Faith बहुत सारा travel crate करती थी तो हमारे father हमें बहुत मारा करते थे इन सबसे ये दोनों बहुत तंग आगे तो एक दिन डारेटली घर को चला कर हमेशा के लिए वहाँ से भाग गे इन दोनों को नियूस पर दिखा गया था तो एक साथ अब ये नहीं रह सकती थी उस वज़े से अलग-अलग रास्ते पर चली कि स्टेफनी कहती कि मुझे पता है कि तुमने अपनी सिस्टर को मार डाला एमिली ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है अचानक से एक दिन फेट ने मुझे मिलने के लिए बोलाया उससे पता था कि अब मैं रीच हूँ उस वज़े से फेट ने एमिली को ब्लैक मिल्क किया उससे वन मिलियन डॉलर्स मांगे स्टेफनी कहती कि मैं उससे देने के लिए रेडी थी उसके बाद इस दोनों लेक में स्विम करने के लिए गए हुए थे एमिली कहती कि स्विमिंग करती है फेट पानी से बाहर आई ही नहीं पर इजूट था एमेली ने फेट को मार डाला था स्टेफनी एमेली के स्टोरी पर विलीव नहीं करती एमेली ने कहा कि तुमने इंशॉरंस को तो बरबाद कर दिया तर मेरे पास एक प्लान है स्टेफनी फिर रात में जाकर शॉन की पिसे में कुछ फायस डालती है इसे पुलिस को लगेगा कि वो भी एमेली के साथ शामिल था अगली दिन पुलिस ने उसे अरेज्ट कर लिया एमेली खुद को इंजॉर करती है और पुलिस के पाज आती है उसने पुलिस से कहा कि शॉन ने इस सब प्लान किया था उसने मुझे मार कर जबरदस्ती इस सब करने के लिए कहा था जब शॉन को बेल मिली तो एमेली के पास आता है एमेली उसे देखकर सप्राइस थी अजानक से यहाँ पर स्टेफनी भी आके वो शॉन पर बहुत ही कुस्सा थी क्योंकि उसने सिर्फ उसे यूज किया स्टेफनी एमेली से कहती है इस शॉन ने तुमारी सिस्टर को भी मारा है अब हम इसे मार डालते है उसने गन निकाली और शॉन को शूट कर दिया एमेली ये सब देखकर हसने लगके कहती कि नाटक बन कर तो मुझे तुमारे ब्लान के बार में सब कुछ पता है मैं इस तरीके से कनफेश नहीं करने वाली या अक्चुल मैं स्टेफनी और शॉन का एमेली से कनफेशन लेने का प्लान था तो शॉन भी उट जाता है स्टेफनी ये थी कि पर तुमने तो कनफेशन कर दिया एमेली ने कहा कि मैंने पहले ही घर से सब कुछ कैमेरे वेगरा निकाल लिये थे पुलिस को बड़ी चाला के से उसने किसी और घर में भेज़ दिया है वो फिर अपनी गर निकाल दिया उसने शॉन को शूट करे दिया वो गहती कि शॉन की मरने के बाद मुझे फिर से 4 मिलियन डॉलर्स मिल जाएंगे वो स्टेफनी को भी मारने वाली थी पस स्टेफनी कहती है तुमने अभी अभी जो भी किया पस स्टेफनी का एक सबस्क्राइबर आकर एमिली को गाड़ी से टकरा देता है उसे फिर जेल में डाल दिया गया था शॉन को भी जादा चोटने आई थी तो वो भी रिकोर हो गया इसके बाद शॉन ने बुक ली की जो बहुत ही फेमर्स हो कही थी यह सारा को स्टेफ ने अपने व्लाग में बता रही थी तो इसकी भी वन मिलियन फॉलोर्स होके एमिली ने जेल की लाइफस्टाइल भी एडप्ट कर ली थी इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पेनेशन अचा लगा तो प्लीजिस से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लिख कर आता है तो तो प्लीजिस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से में लेंगे और एक नेमो के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप हमने आपका खैल रखिया